वो कहते हैं ना कि रस्सी जल गई पर बल नहीं गया, बिल्कुल ऐसा ही इंग्लैंड के साथ हुआ है दोस्तों। इंग्लैंड ने अभी अभी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में, मेरा मेरा कहने का मतलब है कि उनके जो कप्तान हैं बेन स्टोक्स, उन्होंने अभी अभी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसी रिपोर्टर ने उनसे पूछा कि भाई आप जो है तीन एक से सीरीज़ में हार चुके हैं और आगे जो टेस्ट है वो आप किस तरह से देख रहे हैं और आप उस, आप में उसकी स्ट्रेटजी, आपकी उसमें स्ट्रेटजी क्या रहेगी। तो बेन स्टोक्स ने क्लियरली जवाब दिया है, ब्रेंडन McCullum का कह लीजिए कि ब्रेंडन McCullum बोल रहे थे या बेन स्टोक्स बोल रहे थे, क्योंकि दोनों कप्तान और वो हेड कोच हैं तो उनका रवैया जो है सेम ही रहेगा, अलग तो होना नहीं है। तो उन्होंने ये कहा है कि हम तो भैया ऐसे ही खेलेंगे। तो खैर चलो जो भी है उनकी अपनी एक कॉल है ये कि भाई वो किस तरह से चीज़ों को लेते हैं। लेकिन एक बात बता देते हैं कि आप चाहे जो मर्ज़ी हो, आपके कोई भी स्टार्ट रिकॉर्ड्स रहे हों, लेकिन जब आप इंडिया में आते हैं ना खेलने, तो आप अपने एटीट्यूड, अपनी जो प्लानिंग है उसको बहुत सोच समझ के आया करिए। क्योंकि क्या है ना, इंडिया में कोई ऐसा तो है नहीं हलवा, कोई आप टेस्ट मैच सीरीज़ खेलने आएँगे और आपको कोई फाइट नहीं करना पड़ेगा या आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, सीधा आप आएँगे, मारेंगे ते तनादन दे दनादन और आप जीत जाएँगे सीरीज। भैया ऐसा तो नहीं होने वाला यहाँ पे। अगर आपको यहाँ पे सीरीज जीतनी है तो आपको एक स्ट्रेटजी तो बनानी पड़ेगी ना। जो आप खेल रहे हैं वो कोई स्ट्रेटजी तो है नहीं, वो तो लप्पा मार क्रिकेट है भाई, आ मार और जा। और टेस्ट मैच खेलने आए हो या मजाक करने आए हो, आप ये बताओ। आपको इंडियन पिचेस का पता है, स्लो विकेट्स होती हैं, थोड़ा बाउंस का भी इशू रहता है, टर्न तो कोई हिसाब ही नहीं है, किसी में ज़्यादा है किसी में कम है। फोर्थ डे और फिफ्थ डे तो विकेट ऐसी हो जाती है कि आप बैट भी नहीं भिड़ा पाते। तो भाई कोई स्ट्रेटजी तो बनाइए। फॉर एग्जांपल अब आप देख लीजिए रूट ने रूट ने कैसा खेला। अभी रूट ने शुरू के तीन मैचेस में सतहत्तर या कुछ ऐसे अस्सी रन बनाए छः इनिंग्स में। सातवीं इनिंग्स यानी कि जब चौथा टेस्ट मैच की फर्स्ट इनिंग्स में वो खेलने आए तो सीधा उन्होंने शतक बनाया। आपने देखा उनका स्ट्राइक रेट क्या था? पचास और चालीस के बीच में ही था, चालीस और पचास के बीच में। तो कहने का मतलब ये है कि जब आपका जो इतना भरोसेमंद खिलाड़ी अपनी स्ट्रैटेजी चेंज कर रहा है तो उसको है ना पता कि भाई यहाँ पे हमारी दाल नहीं गलने वाली।
लेकिन बाकी प्लेयर्स को भी ये सीखना चाहिए। भाई ठीक है, आपको बैज़बॉल खेलना, आप खेलो दूसरे कंट्रीज़ में जाके खेलो जहाँ पे आपको कॉन्फिडेंस है कि आप जीत सकते हो। लेकिन ये तो कोई जगह नहीं है ना इंडिया जहाँ पे आप आओगे और अपनी बैज़बॉल या जो भी आपकी स्ट्रैटेजी है वो खेलोगे और भाई वो यहाँ पे कामयाब हो जाएगी। कामयाब हुई है, लेकिन एक सर्टेन लिमिट तक कि ठीक है, आपने कभी स्ट्राइक रेट नहीं गिरने दिया जिसकी वजह से आपके चाहे विकेट गिरते रहे, रन बनते रहे। लेकिन इंडिया भी तो खेलेगा ना, यहाँ पे कोई कंचे खेलने थोड़ी आए हैं वो। तो भाई अपनी स्ट्रैटेजी को थोड़ा सुधारो और उसमें थोड़ा चेंज लाओ, थोड़ा स्लो डाउन करो गेम को, थोड़ा समझो, सेशन टू सेशन चलो। सेशन वाइज आपको पता है कि टेस्ट मैच जो है सेशंस का गेम होता है, लेकिन यहाँ पे आपको पड़ी है रन्स की, रन्स की पड़ी है तो इंडिया को विकेट्स की पड़ी है। तो भैया इंडिया वाले तो पेल ही पेल ही नहीं रहे, मार मार के पटक भी रहे हैं। अब आपकी हालत ऐसी कर दी है, तीन एक से आपको पीछे कर दिया है सीरीज़ में। सीरीज़ तो आपकी वैसी ही गई है। अब स्टेक पे ये लगाएगी क्या ये सीरीज़ चार एक होगी या तीन दो होगी। तीन दो कर लोगे तो भैया आपकी जो है थोड़ी इज्जत रह जाएगी कि भाई चलो ठीक है, आपने फाइट बैक किया, आपने थोड़ा दम दिखाया, लास्ट में आपने जान मारी। लेकिन चार एक से अगर हो गई तो आप इंग्लैंड में वापस जाके किसको क्या मुंह दिखाओगे, क्या बताओगे? बैज़बॉल और दफन कर दिया तुम्हारा बैज़बॉल यार। अब भी वक्त है भाई, सुधर जाओ, अपने एटीट्यूड ईगो को साइड में रखो और ढंग की क्रिकेट खेलो, रिजल्ट तुम्हें तभी मिलेगा। बीइंग इंडियन मैं किसी इंग्लैंड को सपोर्ट नहीं कर रहा कि भाई वो जीते, मैं सिर्फ ये बता रहा हूँ कि भाई अगर आप इंग्लैंड अगर खेलने आई है, इतनी अच्छी टीम है, पास्ट रिकॉर्ड्स उसका है, खेल ही इन्होंने शुरू किया यार, और तुम इंडिया में आके हार जीत ही नहीं पा रहे हो। तुम क्या, खैर कोई भी नहीं जीत पा रहा, तुम्हारी गलती नहीं है, लेकिन तुम्हारी स्ट्रैटेजी में भी तो फ्लॉज है ना। तुम जिस तरह से खेल रहे हो इस हिसाब से इंडिया में तो तुम अगले पचास साल में भी नहीं जीत सकते। कोई खुदा ना खास्ता कोई एक सीरीज़ आ गई, कोई कभी कोई कैप्टनसी डाउन हुई या थोड़ा लेवल डाउन हुआ, तब तुम अगर जीत गए तो जीत गए। रोहित शर्मा जैसा कप्तान है ये तो तुम्हें अगर रह गया पचास साल, पचास साल में एक बार भी जीत के दिखा देना, मैं यहीं हूँ। ऐसे नहीं होता भाई। और कमाल है भाई इंडियन टीम, वेल डन, हमें आप पे बहुत प्राउड है और आप इसी तरह से खेलते रहिए, नए लड़कों को मौका दीजिए, नए लड़कों पे भरोसा कीजिए, पुरानों को भी रखिए टीम में, लेकिन जैसा जो ध्रुव जुरेल और यशस्वी जायसवाल ने जो किया है इस सीरीज़ में वो अनमैचेबल है। बॉस उनकी जितनी तारीफ़ हो उतनी ही कम है, बहुत ज़बरदस्त खेला है उन्होंने। खैर चलिए जो भी है, देखते हैं कि अभी तो आ, वक्त है इस सीरीज़ के लास्ट मैच में, और सात तारीख को है धर्मशाला में, देखते हैं क्या होता है। वहाँ पे सीमिंग कंडीशंस होंगी, थोड़ा सा एज रहेगा इंग्लैंड को क्योंकि उनके कंट्री जैसी थोड़ी कंडीशंस रहेंगी। हाँ अगर धूप खिली रही अभी जैसे हमने देखा कि वेदर फोरकास्ट में कि खुली धूप रहेगी तो जहाँ पे भी खुली धूप होती है, कंडीशंस चाहे जो मर्ज़ी हो, जब धूप आ जाती है ना पिच पे और पिच खुलने लगती है तो फिर बैटिंग इजी हो जाती है। तो देखते हैं कि वैसे वेदर के हिसाब से तो पाँचों दिन खुली धूप है, कोई वो ही नहीं है, लेकिन हाँ जब जब क्लाउड्स आएँगे या थोड़ी ठंड होगी, थोड़े बादल आएँगे, थोड़ी सीमिंग कंडीशंस क्रिएट होंगी, तो इंग्लैंड को मे भी थोड़ा एज है। जो उनके जिमी एंडरसन है वो कमाल के बॉलर हैं और इस कंडीशंस में वो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक हो जाते हैं। तो देखते हैं कि क्या होता है। Very eager to see in the fifth test match what England is going to do and all the best team India. ऐसे ही लगे रहो और जो है आप हमें प्राउड फील कराते रहो और हमारा जो है एंटरटेनमेंट करते रहो। तो तब तक के लिए इस वीडियो में इतना ही, आगे मिलेंगे और अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।